Everyone, welcome back to my YouTube channel UGC NET JRF history. आज की वीडियो का हमारा जो टॉपिक है वो है प्राचीन भारत का इतिहास। कि जैसे हम इतिहास को पढ़ते हैं तो उसको पढ़ने के लिए हमें अपनी सुविधा के अनुसार उसे तीन भागों में डिवाइड किया गया है। तो पहले हमें जब हम हिस्ट्री को पढ़ते हैं उससे पहले हमें उनका विभाजन जो मतलब उसे डिवाइड किया गया उसके तीनों पार्ट्स के बारे में पता होना चाहिए, तभी हम इतिहास को पढ़ने में हमें सुविधा होगी। तो सबसे पहले देखेंगे तो इतिहास को तीन पार्ट में डिवाइड जो जो मतलब प्राचीन इतिहास है उसे कैसे डिवाइड किया गया है। तो तीन भाग है, प्राग ऐतिहासिक काल, आदि ऐतिहासिक काल और ऐतिहासिक काल। अब ये तीनों में जो है काफ़ी अंतर है, तो मैं आपको बताऊंगी इस वीडियो में कि क्या अंतर है। प्राग ऐतिहासिक काल जो प्री हिस्टोरिक एज है वो क्या है, इस क्योंकि इस समय जो मानव था, इस काल का जो मानव था वो किसी भी प्रकार की लिपि या लेखन कला से परिचित नहीं था। मतलब जो इस टाइम का मानव था, प्राग ऐतिहासिक काल का जो मानव था, जो मनुष्य था, उसे लिखने का कोई भी ज्ञान नहीं था। मानव की उत्पत्ति से लेकर लगभग तीन हजार ईसा पूर्व के बीच का जो समय है वो इसी प्राग ऐतिहासिक काल के अंतर्गत आता है, ऐसा कहा जाता है। पाषाण काल एवं ताम्र पाषाण काल का अध्ययन भी इसी के अंतर्गत हम पढ़ते हैं। जो पाषाण काल हम पढ़ेंगे और ताम्र पाषाण काल जब हम पढ़ते हैं उसका जो वो जो पार्ट है वो भी प्रागैतिहासिक काल के अंदर ही आता है, क्योंकि इस टाइम पर मानव को ना लिपि का ज्ञान था और ना ही हमें कोई ऐसे साक्ष्य सोर्सेज प्राप्त हुए हैं। सेकंड है हमारा आदि ऐतिहासिक काल। इस काल का मानव जो है किसी न किसी प्रकार की लिपि से परिचित था, वो जानता था, लिखना जानता था, लेकिन वह लिपि जो है अभी तक पढ़ी नहीं गई। लिपि हमें मिली है लेकिन हमने उसे नहीं, हम उसे नहीं पढ़ पाए। जैसे कि हड़प्पा सभ्यता व वैदिक सभ्यता का अध्ययन जो है हम आदि ऐतिहासिक काल के अंदर ही पढ़ते हैं। वैदिक सभ्यता और आपकी सिंधु घाटी सभ्यता जो है आदि ऐतिहासिक काल के अंदर आती है। फिर थर्ड नंबर का जो है हमारा वो है ऐतिहासिक काल। इस काल का मानव किसी न किसी प्रकार की लिपि से परिचित था, लिपि जानता था, लिपि को भी जानता था और जो लिपि थी उसे मानव जो है पढ़ चुके हैं, वह लिपि जो है पढ़ी जा चुकी है। और मानव के जिन क्रियाकलापों का हमें लिखित रूप में विवरण प्राप्त हुआ है, उस टाइम के मानव ने जो भी लिखा, जो वो सोचते थे, करते थे, हमें जो लिखा हुआ मिला हमने उसे पढ़ा, तो वह विवरण जो है सभी पढ़ा जा चुका है, उसे ही हम इतिहास कहते हैं। तो पाँचवीं शताब्दी ईसा पूर्व से लेकर और वर्तमान तक, अभी तक का जो अध्ययन है इसी के अंतर्गत, ऐतिहासिक काल के अंतर्गत ही आता है। तो सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो में हमने इतिहास के स्टार्टिंग एंशिएंट हिस्ट्री के तीन पार्ट्स को डिवाइड किया, प्राग ऐतिहासिक, आदि ऐतिहासिक और ऐतिहासिक। सो स्टूडेंट्स, आज की वीडियो आपको अच्छी लगी होगी तो प्लीज़ वीडियो को लाइक शेयर कीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। Thank you, have a good day.